नमस्कार, आप देख रहे हैं DB Live. नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर। शाहरूख की फिल्म प्रमोशन के दौरान वडोदरा स्टेशन पर भगदड़, पूर्व पार्षद की मौत। रईस के प्रमोशन के लिए ट्रेन से मुंबई से दिल्ली आ रहे हैं शाहरूख, हादसे पर जताया अफसोस। बजट पर केंद्र सरकार को चुनाव आयोग का सख्त निर्देश, चुनावी राज्यों में ना हो कोई बड़ा ऐलान, एक फरवरी को पेश होगा बजट। घोषणा पत्र जारी करने के बाद अखिलेश का चुनावी प्रचार आज से होगा शुरू। सुल्तानपुर में करेंगे दो जनसभाएं। अखिलेश के साथ राहुल की रैलियों का भी खाका तैयार, दोनों मिलकर कर सकते हैं छह रैलियां। पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए आज घोषणा पत्र जारी करेगा अकाली दल, लेकिन उससे पहले ही सुखबीर सिंह बादल ने विरोधियों पर तेज किए हमले। केजरीवाल को कहा मौका परस्त, तो वहीं अमरिंदर सिंह को कहा शराबी। दिल्ली कैंट इलाके में रफ्तार का कहर, बारातियों से भरी बस और ट्रक के बीच टक्कर, उन्नीस लोग जख्मी, दो की हालत गंभीर। शिमला में भारी बर्फबारी से आम जनजीवन ठप, मौसम विभाग का अलर्ट। हिमाचल और जम्मू कश्मीर के कई इलाकों में अगले दो दिनों तक भारी बर्फबारी की आशंका। और मुंबई हमलों के मास्टरमाइंड हाफिज सईद ने आतंकवाद के लिए चीन और रूस को ठहराया जिम्मेदार, कहा पाकिस्तान में आतंकवाद का षड्यंत्र रचने में चीन और रूस की भूमिका, बाद में बयान से पलटा सईद। तो ये थी इस वक्त की बड़ी खबरें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ है खबरें लगातार।